राम राम जी, क्या हाल है सारे का? Real India चैनल पर आप सारे साथियों स्वागत है। भाई आज आपके लिए एक और बड़ी अपडेट लेकर के अपडेट ये है कि DSSSB दिल्ली के अंदर जो है Pharmacist, नर्सिंग ऑफिसर, COOK, आया व अन्य पदों पर जो है भर्तियां निकली है। तो कौन कौन सी भर्तियां, क्या कुछ मोटी मोटी डिटेल आपको मैं बताने जा रहा हूँ साथियों। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इस जो फॉर्म सबमिट होने की जो स्टार्टिंग डेट रहेगी, इसकी जो ऑनलाइन स्टार्टिंग डेट रहेगी साथियों तेरह दो दो हज़ार चौबीस यानी तेरह फरवरी दो हज़ार चौबीस से जो ये फॉर्म जो फिल होने स्टार्ट हो जाएंगे साथियों ऑनलाइन। और उनकी जो अंतिम तिथि या लास्ट डेट जो है तेरह तीन दो हज़ार चौबीस यानी तेरह मार्च दो हज़ार चौबीस रात के बारह बजे तक रहेगी साथियों। तो इसमें बात कर लेते हैं सबसे पहले Pharmacist की पोस्ट, जिसमें आप देख सकते हैं सीरियल नंबर एक, पोस्ट कोड एक बाई चौबीस, ठीक है साथियों। और ये name of department health and family welfare department में है, ये ग्रुप सी के तहत आती हैं साथियों। और ये टोटल तीन सौ अठारह पदों पर निकली है साथियों Pharmacist की भर्तियाँ। तो इसमें जनरल की छियानवे पोस्टें रहेंगी, ओबीसी की छियानवे रहेंगी, एससी की इक्कीस रहेंगी, एसटी की चालीस रहेंगी, ईडब्ल्यूएस के लिए बीस रहेंगी और सॉरी ईडब्ल्यूएस के लिए पैंसठ रहेंगी, पीडब्ल्यूडी के लिए बीस रहेंगी, एक्स सर्विसमैन के लिए जो है इकतीस रहेंगी और एसपी के लिए जो है पंद्रह पोस्टें रहेंगी, यानी टोटल तीन सौ अठारह पोस्टें रहेंगी। अब दूसरी सीरियल नंबर पे जो पोस्ट दे रखी है, पोस्ट कोड है दो बाई चौबीस, ये नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट है साथियों और health and family welfare department में ये ग्रुप बी के तहत आती हैं। तो जनरल के लिए जो है सात सौ चौबीस पोस्टें रहेंगी, ओबीसी के लिए चार सौ पैंतालीस रहेंगी, एससी के लिए एक सौ पंद्रह रहेंगी, एसटी के लिए एक सौ छः पोस्टें रहेंगी, ईडब्ल्यूएस के लिए एक सौ सत्रह पोस्टें रहेंगी, पीडब्ल्यूबीडी के लिए जो है देख सकते हैं आप पचास पोस्टें रहेंगी। तो टोटल जो है पंद्रह सौ सात पोस्टें इसमें रहेंगी साथियों। और सीरियल नंबर तीन की बात कर ले तो इसमें तीन बाई चौबीस ये जो है रिसोर्स सेंटर कोऑर्डिनेटर की पोस्ट रहेगी डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर साथियों। तो इसमें ये जो ग्रुप बी के तहत आती हैं। तो इसमें जनरल के लिए, यूआर के लिए जो है अनरिजर्व्ड कैटेगरी होती है जो सात पोस्टें रहेंगी, ओबीसी के लिए तीन रहेंगी, एससी के लिए एक रहेगी, एसटी के लिए इसमें कोई पोस्ट नहीं होगी। तो ईडब्ल्यूएस के लिए एक रहेगी, पीडब्ल्यूडीबीडी के लिए एक पोस्ट रहेगी, टोटल बारह पोस्टें रहेंगी साथियों इसमें। अब बात कर लेते हैं आया की। सीरियल नंबर चार पे आया की पोस्ट है, चार बाई चौबीस जो इसका पोस्ट कोड रहेगा। और इसमें जो है women and child development department के अंदर है और ये ग्रुप सी के तहत आती हैं साथियों। नौ पोस्टें जनरल की रहेंगी, सात ओबीसी के लिए रहेंगी, दो एससी के लिए रहेंगी, एक एसटी के लिए रहेगी और दो ईडब्ल्यूएस के लिए रहेंगी, टोटल इक्कीस पोस्ट रहेंगी। एक जो है पीडब्ल्यूडी, पी पीडब्ल्यूबीडी में रहेगी और दो पोस्टें जो है ई एक्स सर्विसमैन में रहेंगी, एक पोस्ट जो है एसपी के तहत रहेगी साथियों। पांचवें नंबर पर आप देख सकते हैं पोस्ट कोड रहेगा इसमें पाँच बाई चौबीस और COOK की पोस्ट रहेगी मेल की। ये जो women and child डेवलपमेंट के डिपार्टमेंट के तहत है। इसमें ग्रुप सी के लिए जो पोस्टें हैं जो इसमें इसमें जो है रहेंगी नौ पोस्टें जनरल के लिए रहेंगी, पाँच जो है ओबीसी के लिए रहेंगी, दो जो है एसटी के लिए, एससी के लिए रहेंगी, एक एसटी के लिए रहेगी, एक ईडब्ल्यूएस के लिए रहेगी। टोटल जो है अठारह पोस्टें रहेंगी साथियों। एक पोस्ट जो है पीडब्ल्यूडी पीडब्ल्यूबीडी में रहेगी और इसमें जो है दो पोस्टें जो है एक्स एसएम में रहेंगी और एसपी में जो है एक पोस्ट रहेगी साथियों। अब बात कर लेते हैं कुक फीमेल की। इसी तरह ये भी जो है वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट जो डिपार्टमेंट है ग्रुप सी के तहत है और इसमें जो है ग्रुप रहेगा छः बाई चौबीस। तो इसमें जो है छः पोस्टें जनरल की, चार ओबीसी की और ये एक जो है एससी के लिए रहेगी और एक एससी के लिए रहेगी साथियों। और इसमें जो है एसटी में जो है कोई पोस्ट नहीं रहेगी, ना इसमें जो ईडब्ल्यूएस के लिए रहेगी। दो पोस्टें जो इसमें टोटल रहने वाली हैं साथियों। और अब बात, सॉरी, चौदह पोस्टें रहने वाले इसमें टोटल। इसमें जो है छः जनरल, चार जो है ओबीसी, एक एससी, एक एसटी, दो जो है ईडब्ल्यूएस के लिए रहने वाली हैं और एक पोस्ट जो इसमें एक्स एसएम की रहने वाली है साथियों। तो अब बात कर लेते हैं ट्रांसलेटर हिंदी की। इसमें जो है टोटल दो पोस्टें रहेंगी, ठीक है साथियों। और सेक्शन ऑफिसर की इसी तरह इसमें चार पोस्टें रहेंगी, तो इसमें जो है टोटल अठारह सौ छियानवे पोस्टें रहेंगी साथियों। ज़्यादा डिटेल में बताऊँगा तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी साथियों। ज़्यादा जानकारी लिए आप जो है H T T P S dot slash slash D S S B online dot N I C dot in पर जाकर के पूरी डिटेल आप देख सकते हैं साथियों। तो अब बात कर लेते हैं भाई क्वालिफिकेशन भी इसमें दे रखी है। क्वालिफिकेशन में आप देख सकते हैं जैसे Pharmacist की दे रखी है तो Pharmacist में बैचलर ऑफ फार्मेसी, ठीक है, बी फार्मेसी मांगी गई है साथियों। और साथ ही जो है selected candidate has to be registered in Delhi pharmacy council within six months of joining, ठीक है साथियों, ये देख सकते हैं आप। और एक्सपीरियंस की इसमें कोई ज़रूरत नहीं है। सैलरी इसमें उनतीस हज़ार दो सौ रुपये से बानवे हज़ार तीन सौ रुपये पर मंथ रहेगी। और एज लिमिट इसमें साथियों not exceeding seventy two years, age relaxation will be given as per table at para seven, ठीक है साथियों। तो आप देख सकते हैं। और <clears throat> नेक्स्ट पोस्ट अब इसमें नर्सिंग ऑफिसर की, इसमें जो है Bsc Nursing हो या GNM हो तो वो इसमें अप्लाई कर सकता है। और साथ ही जो है एक साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए साथियों। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट पोस्ट रहेगी इसमें रिसोर्स कोऑर्डिनेटर, ये भी आप देख सकते हैं इसमें मास्टर ऑफ डिग्री वगैरह मांग रखी है, बीएड वगैरह मांग रखी है साथियों, हायर क्वालिफिकेशन इसमें। तो अब आगे देख सकते हैं आप नेक्स्ट पोस्ट जो रहेगी वो मैं आपको दिखा देता हूँ आया की। इसमें जो है आप टोटल पोस्टिंग देख सकते हैं और इसमें जो है मैट्रिकुलेशन और इक्विवेलेंट पास फ्रॉम बोर्ड और इंस्टीट्यूट, दसवीं पास होना चाहिए और छः मंथ का जो है प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होना चाहिए इस फील्ड में साथियों। अठारह हज़ार रुपये छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ इसमें सैलरी रहेगी। और नेक्स्ट पोस्ट है साथियों कुक की मेल की, तो इसमें क्या कुछ रहेगी क्वालिफिकेशन, इसमें दसवीं पास होनी चाहिए और जो है कुकिंग का जो है ज्ञान होना चाहिए साथियों इसमें। अब नेक्स्ट पोस्ट रहेगी इसमें कुक फीमेल की, इसमें भी जो है सेम क्वालिफिकेशन रहेगी साथियों जो मेल वाली में है। और नेक्स्ट पोस्ट रहेगी इसमें ट्रांसलेटर की, तो इसमें तो पता है साथियों क्वालिफिकेशन काफ़ी हाई रहने वाली है साथियों। और इसमें सेक्शन ऑफिसर, इसमें भी आप देख सकते हैं ग्रेजुएशन मांगी गई है साथियों। साथ ही जो है बैचलर्स या पीजी मास्टर होनी चाहिए, degree in business administration and specialisation in HRD, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी हायर क्वालिफिकेशन रहेगी साथियों और सैलरी तो अच्छी रहने वाली है जब हायर क्वालिफिकेशन होगी तो उसमें। और अप्लाई करने का आपको तरीका बता दिया। बाकी साथियों आप जो है इसकी जो प्रॉपर वेबसाइट उस पर जाके चेक कर सकते हैं और फीस देख सकते हैं आप, हंड्रेड रुपये इसमें जो है फीस रहेगी। और women candidate and candidate belonging to S C S T है, उनके लिए जो है फीस में जो है छूट रहेगी साथियों। एक्स सर्विसमैन के लिए भी फीस में छूट रहेगी साथियों। तो ये जो लेटेस्ट अपडेट थी साथियों, और ज़्यादा अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए और देखते रहिए Real India, आपका अपना चैनल। दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और ज़्यादा ज़्यादा शेयर जरूर करें और साथ ही चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि इसी तरह की अपडेट आप तक पहुँचती रहे। तो इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।